नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Yoga Guru Suneel Singh और मैं Yoga Lovers के घरेलू उपचार में आज आपको बताने जा रहा हूँ वायरल फीवर में हम कैसे घरेलू उपचार के माध्यम से अपने आप को ठीक कर सकते हैं। सबसे पहले आपको इसमें क्या करना होगा, जो पहला फार्मूला है, आप डेढ़ गिलास पानी ले लेंगे, उसमें नमक वाला जो चम्मच होता है, एक चम्मच काली मिर्च डालेंगे, एक चम्मच सौंठ पाउडर डालेंगे और उसी का आधा चम्मच आप हल्दी डालेंगे। इसको आप बॉईल कर लेंगे। जब ये एक ग्लास रह जाए, इस पानी को आपको गरम-गरम पीना है, लेकिन एक बात ज़रूर ध्यान रखनी है, इस पानी को जब आप पीते हैं तो आप अपने घर का फ़ैन या एयर कंडीशन बंद कर लीजिएगा। इस जल को एक बार आपको सुबह पीना है, एक बार आपको शाम को पीना है। इससे आपका फीवर उतर जाएगा और जो आपको वायरल फीवर में कपकपी, ठंड लगना, बुखार जैसी समस्या होती है वो ठीक हो जाएंगे। उसके अलावा मैं आपको दूसरा उपचार बता रहा हूँ। दूसरे उपचार में आपको क्या करना है, डेढ़ गिलास पानी लेना है, चार काली मिर्च ले लीजिएगा, दो लौंग ले लीजिएगा, इनको पीस लीजिएगा और इनको आप, इनके साथ आप चार से छः तुलसी की पत्ती ले सकते हैं और उसको पानी में डाल के डेढ़ गिलास पानी में इसको बॉईल करिएगा। जब ये एक गिलास रह जाए, इसको छानिए और जैसे पहली विधि में आपको फ़ैन या एयर कंडीशन नहीं चलाना है, उसी तरीके से इसको सिप सिप पीना है। इन दोनों उपायों में कोई एक उपाय आपको करना है। इसको आप कम से कम तीन दिन करेंगे, यानी सिक्स टाइम्स आप करेंगे और आप देखेंगे बिना मेडिसिन के आपका जो वायरल फीवर है वो आपके शरीर से गायब हो जाएगा। Yoga Lovers के घरेलू उपचार में अगले एपिसोड में किसी और विषय के बारे में चर्चा करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।